हेलो गाइस गाइस आज का जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपने न्यू ब्लॉग के लिए एक परफेक्ट आर्टिकल सेलेक्ट करोगे। ओके जनरली आप लोगों को मालूम होगा जितने भी नए ब्लॉगर हैं, जब वो अपनी वेबसाइट क्रिएट करते हैं, ठीक है, और उस पर जब वो चार पांच आर्टिकल पब्लिश कर लेते हैं तो उनको सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है स्टार्टिंग के डेज़ में, वो होता है टॉपिक के रिगार्डिंग, क्योंकि उनको अपने ब्लॉग पे डेली आर्टिकल पब्लिश करने के लिए कोई अच्छा टॉपिक नहीं मिलता। और ये प्रॉब्लम केवल उन्हीं के साथ नहीं है, जनरली ये प्रॉब्लम सभी के साथ होती है, क्योंकि जो लोग अभी न्यू हैं, ठीक है, तो उनको आइडिया नहीं होता है कि वो कैसे अपने लिए अच्छा कंटेंट खोजे, अच्छे टॉपिक खोजे जिस पे वो जल्दी से रैंक करें, जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ गेन करें। ओके, तो आज मैं आप लोगों को तीन सोर्सेज बताऊंगा जहां से आप अपने लिए फ्रेश कंटेंट फाइंड कर सकते हो, ठीक है। तो आपकी जो भी ब्लॉग आपने बनाया है जिस भी कैटेगरी के, तो आप उन सभी कैटेगरी के लिए एक परफेक्ट आर्टिकल या कह लो कुछ Trending Topics, ओके, जिन्हें लोग आज के टाइम पे सर्च कर रहे हैं, जिनको देखना लोग पसंद करते हैं, जिनके रिगार्डिंग ब्लॉग्स को पढ़ना लोग पसंद करते हैं, तो वो सब आप इजीली फाइंड कर सकते हो। ओके, तो चलिए वीडियो पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, मतलब बकवास में मेन टॉपिक पे चलते हैं और बताते हैं वो कौन, मतलब कौन से तीन सोर्सेज हैं जो आप लोगों को इंस्टेंट काफ़ी सारे आइडियाज़ आपको दे देंगे जिन पे आप अपना न्यू आर्टिकल लिख सकते हो। ओके, तो सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो। जनरली बहुत से लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो आज आप लोग चैनल सब्सक्राइब करो। और आज मैं अपनी वीडियो का लाइक एम रख रहा हूँ, आज मैं दस लाइक का रख रहा हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि इस टाइप के टॉपिक पे ज़्यादा मुझे व्यूज़ नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो दस लाइक का एम है, तो जितने भी पुराने सब्सक्राइबर हैं वो और जितने भी न्यू हैं, ठीक है, तो वो लोग सब्सक्राइब करो। बाकी कमेंट करके मुझे बताना आप लोग कि आपके जो भी ब्लॉग है उसके लिए आप कंटेंट कहाँ से फाइंड करते हो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जनरली एक न्यू ब्लॉग पे आर्टिकल पब्लिश करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और न्यू आर्टिकल डेली फाइंड करना ये बहुत ही ज़्यादा मतलब कॉम्प्लिकेटेड काम है। तो इसमें जो सबसे अच्छा सोर्स आपको जो है वो है पिंटरेस्ट। पिंटरेस्ट आपको एक टाइम पे काफ़ी सारे आइडियाज़ आपको दे देगा, काफ़ी सारे टॉपिक आपको दे देगा, जहां पर आप अपने ब्लॉग के लिए काफ़ी सारे आर्टिकल यहां से फाइंड करके उस पर आर्टिकल लिख सकते हो। अब जनरली यहाँ पर देखो, मैंने बैकलिंक यहाँ पर सर्च किया है, ठीक है। तो मान लो अगर आपका कोई ब्लॉग है जिसमें आप मतलब ये ब्लॉगिंग के बारे में बता रहे हो, एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में बता रहे हो, तो इसके लिए बैकलिंक बहुत ज़्यादा, मतलब एक तरीके से कह लो ब्लॉगिंग और एफिलिएट मार्केटिंग में तो जो बैकलिंक है उसका रोल सबसे ज़्यादा मतलब है। ओके, तो बहुत से लोग हैं जो बैकलिंक के रिगार्डिंग अलग-अलग टॉपिक सर्च करते हैं। अब एक ही चीज़ तो लोग बैकलिंक के लिए सर्च नहीं करेंगे, कई टॉपिक है जो लोग सर्च करते हैं, ठीक है। तो पूरे वर्ल्ड में कौन से टॉपिक को ज़्यादा देखा जा रहा है, कौन-कौन से टॉपिक है जिनको हम कवर कर सकते हैं, वो आपको पिंटरेस्ट पे पता चलेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे पहला एक हमें मिल रहा है, ठीक है, create free backlink to your blog.
ठीक है, विद द स्मार्ट्स मेथड। मतलब आप सोचो फ्री बैकलिंक क्रिएट कैसे करें एक स्मार्ट मेथड से। ओके, अच्छा टॉपिक है ना, इसे आप नोट कर सकते हो। दूसरा top ten best backlink checker tool, okay, ये आपको टॉपिक मिल गया। दूसरा टेन डू फॉलो बैकलिंक्स, इस पे चलो आप बना सकते हो, ठीक है। Ten fastest way to build authority SEO backlink, ये टॉपिक मिल गया। ओके, नीचे और भी आओगे, make backlink for your better website, okay, backlink, how to earn backlink in, तो ये देखो 2019 था तो आप इसको 220 कर सकते हो फ्रॉम मतलब for Google page one. Okay, topic मिला ना। इसी तरह आप और भी नीचे आओगे, यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारे आपको टॉपिक मिल जाएंगे। How to get quality backlink for your blog in 2018 है, आप 2021 कर सकते हो। एसईओ बैकलिंक टैटिक्स, ठीक है, ये देखो ये अच्छा टॉपिक है, इस पे आप नोट कर सकते हो, इसके ऊपर आर्टिकल लिख सकते हो, ठीक है। वेब 2.0 कॉन्टेक्चुअल बैकलिंक, इसकी लिस्ट शेयर कर सकते हो। Okay, how to get backlink to your Shopify online store, मतलब शॉपिफाई स्टोर के लिए कैसे बैकलिंक लें, ये एक अच्छा टॉपिक है। इसी तरह पिंटरेस्ट पे मिलियंस ऐसे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे, ऐसे आपको पिन्स मिल जाएंगे जहां पर काफ़ी सारे कंटेंट हैं जिनके ऊपर आप अपना नया टॉपिक बना सकते हो। तो सबसे पहला और सबसे बेस्ट सोर्स जो मेरा है वो पिंटरेस्ट है किसी भी न्यू ब्लॉग के लिए, ठीक है, जहां के लिए कंटेंट फाइंड करना काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है। ओके, तो आप पिंटरेस्ट पे आइए, अपना टॉपिक फाइंड करिए और इनकी लिस्ट बना लीजिए, बाद में इनके रिगार्डिंग कुछ कीवर्ड्स को फाइंड करके अपना आर्टिकल लिख करके उसे पब्लिश करिए। ओके, तो ये फर्स्ट सोर्स है। दूसरा जो मेरा सबसे बेस्ट सोर्स है वो है कोरा। कोरा आपको मालूम है एक क्वेश्चन आंसर हब है, यहाँ पर मिलियंस का ट्रैफिक होता है, पूरे वर्ल्ड वाइड मिलियंस लोग डेली इस पे आते हैं, क्वेश्चन करते हैं। ओके, और अपने अपने जो भी उनके डाउट्स होते हैं वो यहाँ पर पूछते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो मैंने बैकलिंक सर्च किया। अब बैकलिंक सर्च करने के बाद हमें कुछ टॉपिक मिल गया, ठीक है, how can I get quality backlink for your site, ये टॉपिक हो गया। इसी तरह आप कुछ और भी यहाँ पर टॉपिक देख सकते हो, how do I increase quality backlink in SEO, मतलब एसईओ बैकलिंक की क्वालिटी कैसे इंक्रीज करें, ठीक है, ये हो गया। Why are backlink important in SEO, तो इस पे भी आप बना सकते हो। Are you backlink really useful, काफ़ी अच्छा टॉपिक है क्योंकि बहुत लोगों के माइंड में क्वेश्चन होता है कि बैकलिंक वर्क करती हैं कि नहीं करती हैं, तो आप उनको इस आर्टिकल के फॉर्म में बता सकते हो कि हाँ जनरली बैकलिंक काम करती हैं, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है बैकलिंक का। अभी भी भले गूगल बोलता हो कि हम बैकलिंक को मैटर नहीं करते हैं, बैकलिंक को हम ज़्यादा कंसीडर नहीं करते हैं, लेकिन बैकलिंक बहुत ज़्यादा रोल है। आप अपने बैकलिंक की हेल्प से ही आर्टिकल को जल्दी से जल्दी ग्रो करा सकते हो। Okay, which one of the best tool for checking backlink, काफ़ी अच्छा टॉपिक है, इसे आप नोट कर सकते हो, ठीक है। What are the best way to get E D U dot E D U ठीक है, एंड जीओवी बैकलिंक, इसके बारे में आप बता मतलब बना सकते हो, ठीक है। व्हाट इज द, देखो what is a backlink in blogging, इसके ऊपर बना सकते हो, लेकिन इसके ऊपर काफ़ी सारे ब्लॉग होंगे। देखो what is the best backlink strategy and why, ठीक है, इसके ऊपर बना सकते हो। What is the most effective way to build backlink for free, काफ़ी अच्छा टॉपिक है। तो ऐसे ऐसे टॉपिक को आप कवर कर सकते हो, इनकी एक लिस्ट बना लो। जनरली अभी आपने बैकलिंक सर्च किया, ठीक है, तो इसी तरह आप अपना कोई भी टॉपिक सर्च कर सकते हो। फूड के रिगार्डिंग वेबसाइट है, फूड सर्च कर सकते हो, फूड के रिगार्डिंग जो भी कंटेंट है उसकी लिस्ट बना लो कि किस टाइप के लोगों को फूड पसंद है, ठीक है। आपकी जो नीच है जिसमें आपको नॉलेज है उसके रिगार्डिंग फूड के जो भी नॉलेज है, जैसे आप लोग इंडिया, हम लोग इंडियन है तो इंडिया में जिनको जिस टाइप के फूड पसंद है, ठीक है, अब नॉर्थ में कोई अलग फूड चलता है, साउथ में लोगों को अलग पसंद है, तो आप जिस जगह रहते हो उस हिसाब के फूड को यहाँ पर आकर के फाइंड कर सकते हो। उसके रिगार्डिंग आप देख सकते हो कि नॉर्थ के लोगों को क्या पसंद है, साउथ के लोगों को क्या पसंद है, ठीक है, कौन सी न्यू डिशेज है, तो उन सब का आइडिया आप पिंटरेस्ट से निकाल सकते हो और कोरा से भी निकाल सकते हो। ओके, तो ये दो बेस्ट सोर्सेज हैं। इसके बाद जो तीसरा सोर्सेज है जो मैं रिकमेंड करूँगा वो है answer the public. Answer the public एक ऐसा साइट है जो आपको एक कीवर्ड के काफ़ी सारे क्वेश्चंस, काफ़ी सारे टॉपिक्स आपको बता देता है। अब अगर यहाँ पर मैं बैकलिंक्स लिख के सर्च करूँ, ठीक है, हमने यहाँ पर देखिए बैकलिंक लिख के सर्च किया तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि काफ़ी सारे इसके क्वेश्चंस और काफ़ी सारे इसके टॉपिक्स आ जाएंगे हमारे सामने जिन पे हम अपना ब्लॉग क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो ये थोड़ा टाइम ले रहा है लेकिन अभी ये खुल जाएगा। देखो यहाँ पर आ गया ना, are backlink still important in 2019, तो आप इसके ऊपर आर्टिकल लिख सकते हो, ठीक है। Are backlink still important in 2021, okay, which backlink is least important, okay, which backlink is least important LinkedIn, ठीक है, which backlink least important in SEO, okay, यहाँ पर आप लिख सकते हो when developing a backlink strategy. इसके अलावा आप नीचे आओगे backlink with high authority domains, तो यहाँ पर आपको छोटे-छोटे कीवर्ड्स भी मिल जाएंगे, साथ में आपको टॉपिक की कुछ नॉलेज भी मिल जाएगी, ठीक है। बैकलिंक एनालिटिक्स, ठीक है, बैकलिंक एनालिटिक्स टेम्पलेट, ऐसे आप यहाँ पर देख सकते हो। आप अपने लिए काफ़ी सारे देखो, बैकलिंक जनरेटर फॉर यूट्यूब काफ़ी अच्छा टॉपिक है। बैकलिंक हिस्ट्री चेकर, आप में से काफ़ी लोगों को नहीं मालूम होगा बैकलिंक हिस्ट्री चेकर, ठीक है, लोग इसे भी सर्च करते हैं। हम लोग जनरली बैकलिंक सर्च करते हैं, बैकलिंक चेकर टूल फाइंड करते हैं, लेकिन बहुत से लोग हैं बैकलिंक हिस्ट्री चेकर भी फाइंड कर रहे हैं, इसके ऊपर कंटेंट हम लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखो काफ़ी देखो बैकलिंक लीस्ट इंपॉर्टेंट जैसा मैंने बताया, बैकलिंक कैसे बनाएं इन हिंदी, तो इसी तरह आप देख सकते हो। ये तो बैकलिंक का मैंने टॉपिक लिया, ठीक है। इसी तरह आप अपने जो भी आपका टॉपिक है उसके रिगार्डिंग आप यहाँ पर आकर के जो भी आपका कीवर्ड है उसे लिख करके सर्च करके अपने टॉपिक्स फाइंड कर सकते हो और उनकी लिस्ट बना करके फिर उनके कीवर्ड्स को सर्च कर लो, उनके रिगार्डिंग कीवर्ड्स को सेंड मतलब सर्च करने के बाद फिर एक फ्रेश आर्टिकल लिखो न्यू टॉपिक के साथ जो कि आपने इन तीनों सोर्सेज से निकाले हैं और उसे पब्लिश करो। ये सारे आर्टिकल इतनी जल्दी रैंक करेंगे आपके जितना आपने कभी सोचा नहीं होगा, क्योंकि लोग आजकल केवल गिने चुने टॉपिक पे ही काम करते हैं क्योंकि उनको मालूम है उस पर व्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन गूगल आपको मालूम नहीं होगा, गूगल न्यू आर्टिकल को, न्यू टॉपिक को बहुत प्रमोट करता है। सो अगर आपके पास ऐसा टॉपिक है, ठीक है, जो अलग है, जो सबसे अलग है, तो गूगल आपकी वेबसाइट को अथॉरिटी भी देगा और आपकी वेबसाइट को रैंकिंग और आपकी वेबसाइट को वैल्यू सब कुछ देगा। ओके, तो आप इन सब टॉपिक्स को फाइंड कर सकते हो इन तीन सोर्सेस से। इन तीन सोर्सेस को आप कहीं पर लिख लो, जब भी कोई मतलब टॉपिक आपको फाइंड करना हो इन्हीं तीन सोर्सेस का यूज़ करो और अपने लिए एक लिस्ट बनाओ, ठीक है, फ्रेश टॉपिक की। हर मंथ बनाओ, हर मंथ आर्टिकल पब्लिश करो, फिर नेक्स्ट मंथ बनाओ, फिर आर्टिकल पब्लिश करो, यही काम करो, आपकी वेबसाइट की ग्रोथ इतनी तेज़ी से बढ़ेगी जितना आपने कभी सोचा नहीं होगा। ओके, तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ किसी न्यू टॉपिक के साथ। ओके, तब तक के लिए गुड बाय।